दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपका कि एक व्यक्ति छः मीटर लंबे खंभे की आठ मीटर लंबी छाया पर खड़ा हुआ है। यदि व्यक्ति की छाया की लंबाई दो दशमलव चार मीटर है तो उस व्यक्ति की ऊंचाई क्या होगी? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर दे रखा है कि आठ मीटर की छाया है तो व्यक्ति की लंबाई कितनी है आपकी? छः मीटर, ठीक है, यानी कि आठ मीटर छाया है तो तो व्यक्ति की लंबाई कितनी है आपकी? आपकी छः मीटर है। ये आप कितना हो गया। आगे दे रखा है कि यदि व्यक्ति की छाया की लंबाई दो दशमलव चार मीटर हो तो पहले दोस्तों यहाँ पे आठ मीटर छाया है तो मान लेते हैं आपकी एक मीटर छाया है तो व्यक्ति की लंबाई कितनी हो जाएगी आपकी? तो ये हो जाएगी छः बटे आठ। और यहाँ दे रखा है दो दशमलव चार मीटर है तो यहाँ पर लिख लेंगे दो दशमलव चार मीटर। अगर छाया है तो व्यक्ति की लंबाई कितनी होगी फिर आपकी? तो छः बटे आठ गुणा आपका दो दशमलव चार। तो इसको सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए आठ से काटेंगे टू पॉइंट फोर को, जीरो पॉइंट थ्री बार जाएगा, ठीक है, तो छः तीन अठारह हो गया आपका, यानी कि वन पॉइंट एट मीटर आपका आंसर आ गया। इतना आपको करना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक घंटी हर अठारह मिनट पर बजती है, एक दूसरी घंटी हर चौबीस मिनट पर बजती है, एक तीसरी घंटी हर बत्तीस मिनट पर बजती है। यदि सभी तीनों घंटियां एक ही समय में सुबह आठ बजे बजती हैं तो किस समय पर सभी एक साथ बजेंगी? तो दोस्तों ये आपका S C F L C M question है। और दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन आपके लगभग सभी एग्जामों में पूछा जाता है, चाहे आप U P S I दे लो, U P triple S C हो, आपका railway N T P C group D हो, मतलब सभी एग्जामों में आपका इस टाइप का क्वेश्चन एक पूछा जाता है S C F L C M से। तो देखिए कैसे करते हैं हम, देखिए यहाँ पर अठारह मिनट है, यहाँ पे यहाँ पर चौबीस मिनट और ये आपका बत्तीस मिनट। इन तीनों दोस्तों हम निकाल लेंगे एल सी एम, यानी कि अठारह चौबीस बत्तीस का एल सी एम। और दोस्तों एल सी एम क्या होता है आपको, वो बड़ी संख्या होती है जिसमें आपका इन तीनों से भाग चला जाए। तो यहाँ पर निकालेंगे आपको ग्रहण फैक्टर से अठारह चौबीस बत्तीस। देखिए यहाँ पर देंगे भाग दो से, तो नौ बारह सोलह, फिर दो से नौ छः आठ, फिर दो से देंगे दोस्तों तो नौ तीन चार, फिर चार से देंगे चार नौ तीन एक, तीन से तीन बार, सॉरी तीन बार और एक बार एक बार, फिर तीन से, ठीक है, ये आपका इतना हो गया। इन सब कर देंगे आपस में मल्टीप्लाई, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ चौक बत्तीस और तीन तीन नौ हो गया। बत्तीस नंबर कितना होता है आपका? दो सौ अठासी होता है। तो दो सौ अठासी दोस्तों आपका एलसीएम आ गया। अब देखिए दोस्तों जो आपका एलसीएम आया ये आपका मिनट में आया है, क्योंकि ये भी सब आपका मिनट में दे रखा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ दे रखा है कि सुबह आठ बजे बजती है, तो दोस्तों पहले हम काम क्या करेंगे, जो आप मिनट है इसको हम घंटे में परिवर्तित कर देंगे, तो समय आपका निकल जाएगा घंटों में कितना, दो सौ अठासी बटे इसमें अगर साठ से भाग देंगे तो आपका मिनट निकल के आ जाएगी, तो साठ। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं आगे, तो साठ चौक कितना होता है आपका, दो सौ चालीस, तो चार बार गया आपका, चार और कितना बचा, अड़तालीस बचा, यानी कि चार तो आपका घंटा आ गया, चार घंटा और आपका अड़तालीस मिनट।
या कह सकते हो आप चार अड़तालीस, ठीक है, इस तरह लिख सकते हैं इसको। तो दोस्तों सुबह कितने बजे बज रही थी आपकी? आठ बजे बज रही थी, ठीक है। आप कितने बजेगी एक साथ? तो दोस्तों जो आठ बजे टाइम था उसमें आपका चार दशमलव चार अड़तालीस आपका ऐड कर देंगे, यानी चार घंटे अड़तालीस मिनट, तो बराबर कितना हो जाएगा? आठ चार बारह बज के अड़तालीस मिनट, ठीक है, पी एम। और ये दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। यानी कि जो घंटी थी वो पुनः कब बजेंगी आपकी सभी घड़ियों की? बारह बज के अड़तालीस मिनट पे आपकी एक साथ बजेंगी, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक व्यक्ति को तीन द्रव पेट्रोल के 403 लीटर, डीजल के चार सौ पैंसठ लीटर और मिट्टी के तेल के चार सौ छियानवे लीटर को बिना एक दूसरे को मिलाए पूर्णतः समान माप की बोतलों में ऐसा डालना है कि प्रत्येक बोतल पूरी भर जाए। ऐसी बोतलों की कम से कम कितनी संख्या की आवश्यकता होगी? अगर दोस्तों एक चीज़ आपने ध्यान रखनी है आपको, जब भी आपसे कम से कम पूछा जाए तो समझ लो उसमें आपको निकालना है एच सी एफ और पूछा जाए अधिक से अधिक तो निकालना है आपको एल सी एम, ठीक है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पर दोस्तों निकलेगा आपका एच सी एफ, किसका? चार सौ तीन का, चार सौ पैंसठ और चार सौ छियानवे का, चार सौ तीन, चार सौ पैंसठ और आपका चार सौ छियानवे का निकलेगा आपका एच सी एफ। तो दोस्तों एच सी एफ कैसे निकलता है आपको, जब मैंने आपको पढ़ाया था H C F L C M, उसमें बताया था अच्छे से कि दोस्तों इसमें क्या करते हैं, इन दोनों का आपस में डिफरेंस देखते हैं। तो कितना डिफरेंस इसमें आपका बासठ का, यहाँ देखिए कितना आपका इकतीस का, ठीक है। तो देखिए दोस्तों आपको डिफरेंस इसमें इकतीस से भाग देंगे तो तीनों भाग चला जाएगा, तो यानी कि इकतीस ही आपका एच सी एफ हो जाएगा, ठीक है। बासठ भाग नहीं जाए क्योंकि देखो इसमें आपको दो शामिल है, तो पैंसठ जो आपका चार सौ पैंसठ जो आपका दो से नहीं कटता है, इसलिए आपका नहीं होगा। और यहाँ पर दोस्तों हमको बड़ी बड़ी संख्या देखनी है, यानी इकतीस से बड़ी ऐसी कोई संख्या नहीं होगी जो आपका इन तीनों को डिवाइड कर दे। तो इकतीस आपका एलसीएम आ गया, एच सी एफ आ गया सॉरी। अब देखिए इकतीस लीटर के आपको ये है इकतीस लीटर धारिता के बर्तन में भरने पर आपको पेट्रोल कितना चाहिए, कितने डिब्बे लगेंगे पेट्रोल के बोतल। तो क्या करेंगे, कितना पेट्रोल था चार सौ तीन लीटर, ठीक है, तो बटे कर देंगे आपको इकतीस, तो कितना हो गया इकतीस एकम इकतीस, कितना बचा नौ, तिरानवे इकतीस या तिरानवे, यानी तेरह बोतल लगेंगे आपकी पेट्रोल के, ठीक है। अब बात करें दोस्तों आपको डीजल की, तो कितना हो जाएगा आपका चार सौ पैंसठ बटे में आपका इकतीस, तो इकतीस से कम इकतीस, पंद्रह बचा एक सौ पचपन, इकतीस पंजे एक सौ पचपन, यानी कि पंद्रह बोतल लगेंगे आपकी डीजल की। अब बात आती है आपकी मिट्टी के तेल की, मिट्टी का तेल तो ये कितना आपका चार सौ छियानवे और बटे कर देंगे इकतीस, तो इकतीस से कम इकतीस, अठारह बचा छियासी, और ये आ जाएगा छः बार, यानी कि सोलह बोतल लगेंगी। और पूछा क्या ऐसी बोतलों में कम से कम कितनी संख्याओं की आवश्यकता होगी, तो दोस्तों इन तीनों को आपको ऐड कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो पंद्रह तेरह अट्ठाईस और सोलह चौवालीस, तो दोस्तों टोटल आपकी चौवालीस बोतलों की आवश्यकता पड़ेगी। तो यही आपका आंसर हो गया चौवालीस, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों सवाल आपको समझ में आ रहे होंगे। अगर आपको समझ में कोई प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।
अगला क्वेश्चन है आपका कि एक परीक्षा में एक छात्र को सफल होने के लिए 45% अंक प्राप्त करने होते हैं, वह केवल 50 अंक प्राप्त करता है और 4 अंकों से फेल हो जाता है, तो अधिकतम अंक क्या होंगे? दोस्तों यहाँ पर रखा है कि एक छात्र को 45% अंक चाहिए पास होने के लिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर रखा है उसने 50 अंक प्राप्त किए, यानी उसके नंबर 50 आ गए, और कह रहा है कि 4 अंकों से फेल हो गया। अगर दोस्तों वो 4 अंक और ले आता तो उसके 45% अंक हो जाते, ठीक है, यानी कि इसमें हम 4 ऐड कर देंगे तो कितना हो गया आपका, 54 हो गया। तो दोस्तों यहाँ पे आपका 45% की वैल्यू निकल के आ गई 54। और पूछा क्या है आपसे कि अधिकतम अंक क्या होगा, तो यानी दोस्तों यहाँ से आपको 100% की वैल्यू निकालनी है, तो क्या हो जाएगी इसकी, ये आपको निकालना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आप क्रॉस Multiply कर देंगे, ठीक है, इसको मान लेते हो आपका एक्स, तो कितना हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा आपका 54 गुणा 100 और बटे में आपका 45। अब इसको सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए 9 से काटेंगे तो 9 छक्के चौवन और 9 पंजे पैंतालीस, 5 से काटेंगे 20 बार तो 20 सिक्के आपके 120 हो गया। तो दोस्तों 120 आपका आंसर आ गया। इस तरह से आपको सवाल सॉल्व करना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि 100 से 300 के बीच 2 से शुरू होने वाली या 2 पर समाप्त होने वाली कितनी संख्या है, ये आपको निकालना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देनी है कि यहाँ पूछा है आपको 100 से 300 के बीच, आपको 1 से 300 के बीच नहीं पूछा है, यहाँ पूछा है 100 से 300 के बीच। और दोस्तों पहले हम निकालेंगे 100 से निकालेंगे कितने के बीच, 199 के बीच कितनी संख्या है आपकी, कि जो आपकी 2 से शुरू होने वाली हो या 2 पर समाप्त होने वाली हो। तो देखिए दोस्तों एक तो आपकी 102 होती है, एक 112 होती है जो 2 पर समाप्त हो रही है, एक आपकी 122 होती है, एक आपकी होती है 132, एक 142, 152, 162, 172, 182, 192, ठीक है। यहाँ दोस्तों ये आपको याद रखना है, आपको निकालना पड़ेगा। तो यानी दोस्तों ऐसी संख्या आपकी 10 हो गई, 6 2 8 10, ठीक है, 100 से 199 के बीच में, जो कि आपकी या तो 2 से शुरू तो होगी नहीं कोई संख्या, या आपकी 2 पे ख़त्म हो रही है, ठीक है। अब देखिए आगे क्या निकालना हमको कि 200 से आपका 299 के बीच, क्योंकि देखिए दोस्तों 300 ना तो आपकी 2 से शुरू होती है ना आपकी 2 पे ख़त्म होती है, ठीक है। इस संख्या कितनी हो जाएंगी आपकी, देखिए तो आपको पता होगा 200 से लेकर आपके 299 तक सारी संख्या आपकी ऐसी हैं कि जो आपकी 2 से शुरू होती हैं, ठीक है। तो यानी कितनी होगी आपकी, एक 200 हो गया निन्यानवे, यानी कि टोटल आपकी 100 संख्या ऐसी हो गई। अब दोस्तों आप सोचोगे कुछ संख्या ऐसी तो होंगी जो आपके 2 पे समाप्त होंगी, तो होंगी, लेकिन वो संख्या आपकी शुरू तो 200 पे हो रही है, 2 से हो रही है, तो यानी उनको काउंट हम एक बार ही करेंगे। तो 100 संख्या आपकी ये हो गई और 10 आपकी ये हो गई, तो टोटल कितनी होगी दोस्तों आपकी कुल संख्याएं कि जो आपका 100 से 300 के बीच में है और 2 से शुरू हो रही हैं या फिर आपकी 2 पर समाप्त हो रही हैं, तो इतनी हो जाएंगे आपकी 100 प्लस 10, यानी कि आपकी हो जाएंगी 110। यही आपको निकालना था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि एक आदमी किसी वस्तु को पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचता है, अगर उसने इसे नौ नौ सौ रुपये कम में खरीदा होता और नौ सौ रुपये कम में बेचा होता तो उसे पाँच परसेंट का अतिरिक्त लाभ होता, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसको करने के आपके दो तरीके हैं, एक शॉर्ट ट्रिक है, एक आपको थोड़ा लंबा हो जाएगा, ठीक है। पहले बताता हूँ आपको शॉर्ट ट्रिक क्या है करने की। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे बोला है कि टोटल लाभ कितना हो रहा है, आपको कुल लाभ निकालना है। यहाँ पे पच्चीस परसेंट का लाभ हो रहा है, यहाँ पे आपको पाँच परसेंट का एक्स्ट्रा लाभ हो रहा है, तो यानी कि आपका तीस परसेंट का लाभ हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो जो आपका अंतिम लाभ है वो ऊपर हमको लिखना है यहाँ पे कितना, तीस परसेंट, ठीक है। और बटे करना है आपका कि इन दोनों का अंतर, यानी यहाँ पच्चीस परसेंट लाभ हो रहा है, यहाँ पे तीस का लाभ हो रहा है, तो कितना हो गया आपका तीस माइनस के पच्चीस, यानी कि पाँच हो गया, और गुणा। अब देखिए जितने, अगर दोस्तों ये मूल्य आपको बराबर है, नौ सौ कम में खरीदा नौ सौ कम में बेच रहा है, तो जितना आपको मूल्य है नौ सौ रुपये, ये हमको Multiply कर देना है, इसको सॉल्व कर लो आंसर आ जाएगा। तो तीस गुणा नौ सौ और बटे आपका पाँच, पाँच काटेंगे छः बार, नौ छक्के चौवन, यानी कि आपका आंसर आएगा चौवन सौ रुपये, ठीक है। या तो आप इस तरह सॉल्व कर सकते हो इसको, या दोस्तों इसका दूसरा तरीका बताता हूँ मैं आपको, वो थोड़ा आपका लंबा पड़ जाएगा। देखिए पहली बार लाभ देखते हैं आपका, इसमें क्या आपका पहली बार लाभ कितना हो रहा है, कितना हो रहा है पच्चीस परसेंट का, ठीक है। अब दोस्तों इसे निकालेंगे फ्रैक्शन वैल्यू, जब मैंने आपको बताया था, पढ़ाया था परसेंटेज, उसमें आपको बताया अच्छे से कैसे निकालते हैं, पच्चीस बटे सौ यानी कि आपका एक बटे चार। और दोस्तों ये चार जो नीचे वाली संख्या है ये आपका है सी पी है, या बात लाभ की हो रही तो ऊपर वाला जो एक है ये आपका प्रॉफिट होगा। अब देखिए दोस्तों चार में रुपये में कोई वस्तु आपने खरीदी, एक का आपका लाभ हो रहा है, तो एस पी कितना हो गया आपका, तो चार परसेंट यानी कि आपका पाँच हो गया एस पी यहाँ पे, यानी कि विक्रय मूल्य। अब देखिए आप पूछा, अब देखिए निकालते हैं हम दूसरी बार कितना लाभ हो रहा है, दूसरी बार लाभ कितना है, पाँच परसेंट का आपका एक्स्ट्रा लाभ हो रहा है, पच्चीस का हो रहा है तो कितना हो जाएगा आपको तीस परसेंट का लाभ हो रहा है। इसकी क्या होगी फ्रैक्शन वैल्यू तीस बटे सौ, जीरो जीरो कट जाएगा आपका तीन बटे दस, यानी कि तीन बटे दस हो गया, और दस दोस्तों आपको हो जाएगा सी पी और तीन आपका प्रॉफिट हो रहा है। तो एस पी कितना होगा यहाँ पे आपका, इसको मान लेते हैं एस पी वन, इसको मान लेते हैं एस पी टू, जो सी पी वन या आपका सी पी टू या आपका पी टू, ठीक है, सॉरी यहाँ पे सी पी वन हो जाएगा। तो कितना हो गया आपका विक्रय मूल्य कि दस में वस्तु खरीद रही है और आपका तीन रुपये का लाभ लेकर बेच रहे हो, तो, तो आपका एस पी टू हो गया तेरह रुपये। ये दोस्तों आपका विक्रय मूल्य निकल गया दोनों। आप देखिए दोस्तों यहाँ पर निकालते हैं हम नया सी पी, कितना हो जाएगा आपका, यहाँ सी पी कितना चार था आपका, ठीक है, तो इसको मान लेते हैं हम चार एक्स। अब क्या बोल रहा है कि नौ सौ रुपये कम में खरीद रहा है, तो यानी कि माइनस के नौ सौ इसमें कर देंगे, ठीक। अब देखिए नया एस पी निकालेंगे फिर इसके बाद नया एस पी, तो बटे आपको हो जाएगा ये कितना हो गया यहाँ पे एस पी कितना आपका पाँच है, तो इसको मान लेंगे पाँच एक्स और माइनस के आपके कितने कम बेच रहा है नौ सौ रुपये कम में, माइनस के नौ सौ। अब देखिए आगे कितना लाभ हो रहा है, पाँच परसेंट का अतिरिक्त लाभ हो रहा है आपका, तो यानी कि वैल्यू निकालेंगे आपका ये हो जाएगा दस बटे तेरह, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू आएगी दस बटे तेरह, क्यों दोस्तों दस ये ऊपर क्या है, ये आपका सी पी आया है, नीचे आपका तेरह क्या है, आपका एस पी है ये वाला, ठीक है, ये सी पी आपका ये वाला। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आप क्रॉस Multiply कर दो, आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे दोस्तों तो आपको सी पी निकल के आएगा चौवन सौ रुपये। लेकिन दोस्तों इस अगर इस तरह से आप सॉल्व करो तो कम से कम आपको एक से डेढ़ मिनट का समय लग सकता है, और जो मैंने आपको ट्रिक बताई थी उससे आप मुश्किल से दस से पंद्रह सेकंड में सॉल्व कर लोगे। तो आपसे बोलूँगा आपको वही काम करना है। पहले क्या लेना ऊपर आपको जो आपका लास्ट में आपका लाभ हुआ जितना, ठीक है, ये आपका एक्स्ट्रा लाभ है, यानी कि टोटल लाभ कितना है लास्ट में तीस परसेंट का, और बटे क्या करना है दोनों का डिफरेंस और गुणा आपका नौ सौ, ये आपको करना था। आगे देखते हैं आपका कि किसी व्यक्ति ने चार परसेंट प्रतिवर्ष साधारण ब्याज की दर से एक निश्चित धन ब्याज पर लगाया, आठ वर्षों में ब्याज की राशि मूलधन से तीन सौ चालीस रुपये कम हो जाती है। तो यहाँ पे आपको मूलधन आपको निकालना है। अब देखिए एस I की दर निकालते हैं, यानी साधारण ब्याज की दर कितनी है एक वर्ष के लिए, यहाँ पे दोस्तों आपकी चार परसेंट एक वर्ष के लिए, ठीक है। अब देखिए हम बात हो रही है आठ वर्षों के लिए कि ब्याज की राशि जो है मूलधन से तीन सौ चालीस रुपये कम हो जाती है। अब बात करें दोस्तों आठ वर्ष के लिए कितना हो जाएगा आपका दर, तो आठ गुणा चार यानी हर वर्ष आपका चार परसेंट दर होगी, तो आठ वर्ष में कितना हो जाएगी आठ गुणा चार यानी कि बत्तीस परसेंट, ठीक है। आप देखिए दोस्तों आपको देर क्या रखा है हमको निकालना, ये तीन सौ चालीस रुपये दे रखी है, ये वैल्यू किसकी दोस्तों, ये आपकी वैल्यू है सौ परसेंट माइनस के आपका बत्तीस परसेंट की, ठीक है, यानी कि आपका अड़सठ परसेंट की जो वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है आपकी तीन सौ चालीस रुपये, और निकालना क्या है आपको मूलधन निकालना है, यानी कि आपको सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी है। तो क्या हो जाएगी यहाँ पर दोस्तों हम कर देंगे क्रॉस Multiply, कितना होगा आपका तीन सौ चालीस गुणा आपका सौ और बटे में आपका अड़सठ, ठीक है। और दोस्तों अड़सठ पंजे होते हैं आपके तीन सौ चालीस, तो सौ गुणा पाँच कितना हो गया आपका पाँच सौ रुपये, और यही आपका आंसर हो गया है। अगला क्वेश्चन है कि एक दुकानदार ने अंकित मूल्य पर आठ परसेंट छूट देते हुए टीवी सेट बेचा और पच्चीस परसेंट का लाभ कमाया, यदि अंकित मूल्य बीस हज़ार रुपये है तो क्रय मूल्य आपको ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों जब मैंने आपको पढ़ाया था प्रॉफिट लॉस तो उसमें बताया था कि यहाँ पर क्या निकालेंगे हम, सीपी और एमआरपी का रेशियो निकाल लेंगे, ठीक है। और दोस्तों सीपी का रेशियो क्या होता है आपका, ये होता है आपका सौ माइनस के डिस्काउंट परसेंटेज, ठीक है। एमआरपी क्या होता है आपका सौ प्लस के आपका प्रॉफिट परसेंटेज। तो देखिए छूट कितनी है आठ परसेंट की, तो सीपी कितना हो जाएगा सौ माइनस के आठ परसेंट अनुपात, और पच्चीस परसेंट का लाभ हो रहा है, तो एमआरपी कितना हो गया आपका सौ प्लस के पच्चीस, तो कितना हो गया बानवे अनुपात आपका एक सौ पच्चीस। लेकिन देखिए दोस्तों यहाँ पर दे रखा है कि अंकित मूल्य जो आपका बीस हज़ार रुपये दे रखा है, यानी कि एमआरपी की वैल्यू एक सौ पच्चीस में कितनी है आपकी, ये आपका बीस हज़ार रुपये है, ये आपका दिया हुआ है, दिया है।
अब देखिए कितने गुना ये आपका एक सौ पच्चीस में भाग देंगे, गुणा करेंगे अगर हम एक सौ साठ का, तो दोस्तों आपका आएगा बीस हज़ार रुपये, ठीक है, यानी ये आपका इसका एक सौ साठ गुना है। तो दोस्तों ये सी पी भी आपका बानवे ना होकर ये आपका एक सौ साठ गुना होगा, इसका कितना हो जाएगा, ये दोस्तों आपको हो जाएगा चौदह हज़ार सात सौ बीस रुपये, और यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं कि एक दुकानदार सभी थैलों पर पंद्रह परसेंट छूट प्रदान करता है, वह नकद भुगतान करने वाले ग्राहकों को छूट प्राप्त कीमत पर पाँच परसेंट की अतिरिक्त छूट प्रदान करता है। एक ग्राहक को चार सौ चालीस रुपये के थैले के लिए नकद में कितने रुपए का भुगतान करना होगा? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, पहले लिखेंगे हम चार सौ चालीस रुपये इधर। अब देखिए क्या हो रहा है आपको, देखिए पंद्रह परसेंट छूट दे रहा है, तो कितना हो गया पंद्रह छूट यानी कि सौ माइनस के पंद्रह यानी कि आपका एट्टी फाइव परसेंट, ठीक है, गुणा वह नकद भुगतान करने के लिए ग्राहक को छूट प्राप्त कीमत पर पाँच परसेंट की फिर छूट देता है अतिरिक्त, तो कितना हो गया सौ माइनस पाँच परसेंट यानी कि पचानवे परसेंट, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों यह हो जाएगा चार सौ चालीस गुणा परसेंट हटाएंगे कितना हो जाएगा पचासी बटे सौ गुणा आपका पचानवे बटे सौ। अब देखिए जीरो से जीरो कट गया आपका, ठीक है, पाँच से काटेंगे दो बार, सत्तर पंजे पचासी, इसे काटेंगे पाँच से बीस बार जाएगा, या कितना जाएगा आपका उन्नीस बार, इसे काटेंगे बाईस बार जाएगा दो से, ठीक है, दो से काटेंगे दस बार और ये आपका ग्यारह बार। तो दोस्तों ये आपका आ गया ग्यारह गुणा सत्रह गुणा उन्नीस बटे आपका दस, तो तीनों की Multiply करके कितना आएगा, ये आपका आएगा पैंतीस तिरपन और बटे दस, यानी कि आपका आ जाएगा तीन सौ पचपन दशमलव तीन रुपये। ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति एक निश्चित दर पर तीन वर्ष के लिए कुछ राशि चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार लेता है, वह राशि तीन वर्षों में तीन हज़ार रुपये और छः वर्षों में पैंतालीस रुपये हो जाती है, तो वह राशि आपकी ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसको भी हम दो तरह सॉल्व करेंगे। पहले बताता हूँ आपको Short Tricks, ठीक है। इसमें क्या होगा आपको, इसमें दोस्तों आपकी मूलधन बराबर होता है, आपको फॉर्मूला याद रखना है कि पहला मिश्रधन गुणा पहला मिश्रधन, ठीक है, दो बार लिखेंगे आपका, और बटे में दोस्तों आपको हो जाएगा दूसरा मिश्रधन, दूसरा मिश्रधन। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों, ये आपका फॉर्मूला तभी काम करेगा, देखिए यहाँ पर जितने बट्स हैं यहाँ पे इसका दुगना होगा, यहाँ तीन है तो यहाँ छः है, यहाँ पे चार होगा तो यहाँ पे आठ होगा, यहाँ पे दस है तो यहाँ पे बीस होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो पहला कितना मिश्रधन आपका तीन हज़ार रुपये, तो तीन हज़ार गुणा दूसरा कितना, पहला कितना तीन हज़ार और बटे कितना हो जाएगा आपका, दूसरा कितना है पैंतालीस सौ रुपये। अब इसको सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए दो जीरो से आपको दो जीरो कट गई, ठीक है, पंद्रह से काटेंगे पंद्रह दो तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन से काटेंगे आपका एक हज़ार बार, तो एक हज़ार गुणा दो कितना हो गया आपका दो हज़ार रुपये, और यही दोस्तों आपका आंसर है, ठीक है। एक तरीका आपका ये हो गया। अब दोस्तों बताते हैं आपको दूसरा तरीका क्या है इसका सॉल्व करने का।
दोस्तों मान लेते हैं आपका जो मूलधन है वो आपका पी मान लेते हैं हम, ठीक है। तो देखिए आपका पी हो गया, यहाँ पर तीन वर्ष में कितना हो रहा है वो आपका तीन हज़ार रुपये हो रहा है, ठीक है। और छः वर्ष में कितना हो रहा है पैंतालीस रुपये, यानी छः वर्ष में हो रहा है आपका पैंतालीस रुपये, ठीक है। यानी दोस्तों यहाँ तीन वर्ष है तो यहाँ भी आपका तीन वर्ष हो जाएगा, तभी छः होगा, तीन और तीन छः वर्ष, यानी कि तीन वर्ष में आपका पैंतालीस सौ हो रहा है यहाँ से, ये आपका इतना हो गया। अब देखिए दोस्तों इनको सॉल्व करें दोनों को, काटेंगे इसको, दो बार जाएगा पंद्रह सौ से, ये आपका तीन बार जाएगा, तो ये दोस्तों इनका रेशियो आएगा दो अनुपात तीन, ठीक है। ये दोस्तों अगर आपका अंतिम तीन वर्ष में आपका दो अनुपात तीन हो रहा है रेशियो, तो दोस्तों स्टार्टिंग में तीन वर्ष में भी रेशियो आपका दो अनुपात तीन ही इसका होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे आपका दो अनुपात है आपका तीन, ठीक है, ये आपका इतना हो गया। अब देखिए दोस्तों ये आपके यहाँ पर जो राशि आपकी केवल पहले तीन वर्ष में ये आपका तीन बढ़ रही है, ठीक है, तीन इसके रेशियो में। लेकिन दोस्तों दे रखा है क्वेश्चन में आपको कि तीन के रेशियो में नहीं बढ़ रही, वो आपका तीन हज़ार रुपये बढ़ रही है। तो दोस्तों यानी कि तीन की वैल्यू आपकी यहाँ पर तीन हज़ार रुपये हो जाएगी, तीन हज़ार रुपये जो कि आपका दिया हुआ है, ठीक है। तो कितने गुना हो जाएगा आपका एक हज़ार गुना इसके। तो दोस्तों पूछा कि आपका वह राशि पूछा है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर दो की वैल्यू पूछा है, तो दोस्तों ये दो की वैल्यू आपकी दो ना हो गई मूलधन, ये आपका इसका एक हज़ार गुना हो जाएगा, यानी कि आपका दो हज़ार रुपये, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। आगे देखते हैं अगला दोस्तों आपके सौ तक की सभी सम संख्याओं का औसत आपको ज्ञात करना है। तो क्या होता है दोस्तों आपका, देखिए प्रथम सम संख्या कौन सी होती है आपकी, यहाँ पे बच्चे बहुत गलती कर जाते हैं, वो होती है आपकी दो, ठीक है। और आपका अंतिम सम संख्या कौन सी हो गई, वो दोस्तों आपकी हो गई सौ, ठीक है, इतना हो गया। और दोस्तों सौ तक की सभी सम संख्या औसत निकालने का फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया था जब पढ़ाया था Number System, कि प्रथम संख्या प्लस के आपके अंतिम संख्या और बटे में आपका दो। तो पहली संख्या कौन सी दोस्तों, पहली सम संख्या देखनी है यहाँ पे आपको, ठीक है, तो दो है, तो दो प्लस अंतिम सम संख्या कौन सी आपकी दस सौ है, तो दो प्लस सौ बटे आपका दो, यानी कि एक सौ दो बटे दो, यानी कि आपका हो गया इक्यावन रुपये, इक्यावन, ठीक है। औसत जो हो गया आपका सौ तक की सभी सम संख्याओं का इक्यावन हो गया, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक आदमी को एक वर्गाकार खेत के चारों ओर चलने पर कितना समय लगेगा, यदि वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल जो है आपको दे रखा है नौ हेक्टेयर, ठीक है, तथा आदमी की चाल दे रखी है आपको छः किलोमीटर पर आवर। तो देखिए दोस्तों पहले हम काम क्या करेंगे, आपका जो हेक्टेयर है उसको हम कन्वर्ट कर लेंगे मीटर में। तो दोस्तों पता होगा आपको कि एक हेक्टेयर में कितने मीटर होते हैं आपका, तो एक हेक्टेयर बराबर होता है आपका दस हज़ार मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर निकालेंगे आपको वर्ग का क्षेत्रफल, तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर आपको हो जाएगा, क्या होता है कि वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल, वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल हो जाएगा। कितना है आपका, ये होता है दोस्तों आपका भुजा स्क्वायर होता है, ठीक है। भुजा कितनी है आपकी, नौ हेक्टेयर। तो दोस्तों नौ हेक्टेयर कितना हो जाएगा आपकी, नौ गुणा दस हज़ार मीटर स्क्वायर, ठीक है, यानी कि नौ गुणा दस हज़ार हो गया आपका, बराबर आपका भुजा स्क्वायर। अब देखिए इसको स्क्वायर को हटाएंगे तो यहाँ पर आपका अंडर रूट हो जाएगा, ठीक है। नौ बहाने कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा आपका पाँच जीरो है, ठीक है। तो कितना होगा दोस्तों आपका, ये आपको हो जाएगा सौ, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे चार जीरो होगा या पाँच नहीं, सॉरी, ठीक है, ये आपका सौ हो गया। जब दस हज़ार आपको बाहर निकलेगा तो आपका सौ हो जाएगा, तो बराबर भुजा। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी भुजा बराबर आपकी आ गई तीन सौ मीटर, ठीक है, ये आपका भुजा आ गई। और पूछा क्या आपसे, समय पूछा है। तो दोस्तों पहले हम यहाँ निकालेंगे आपका परिमाप निकालेंगे, और परिमाप बराबर क्या होता है आपका भुजा गुणा चार, तो चार गुणा भुजा कितना हो जाएगा, चार गुणा तीन सौ बराबर आपका हो गया बारह सौ मीटर। और दोस्तों ये आपका परिमाप जो आया ये आपका दूरी के बराबर होता है यहाँ पे, ठीक है, यानी कि आपकी दूरी आ गई बारह सौ मीटर। अब देखिए आप चाल दे रखी छः किलोमीटर बराबर, दूरी आपकी मीटर में है, तो दोस्तों इसको हम किलो इसको हम किलोमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो क्या करेंगे, बारह सौ में आपका भाग देंगे आपका एक हज़ार का, तो ये आपका कितना हो जाएगा, दो जो दो कट गया आपका, यानी कि छः बटे पाँच, ये आपका आ गया किलोमीटर, आपकी दूरी आ गई, ठीक है। तो हमको समय निकालना है, तो समय क्या होता है आपका, दूरी बटे चार, या दूरी बोलो या आपका परिमाप बोलो, ठीक है। तो दूरी कितनी है आपकी, छः बटे पाँच, ये पाँच आपको नीचे पहुंच जाएगा, चार कितनी है आपकी, छः किलोमीटर बराबर, तो इतना आपका हो गया। तो छः से छः कट गया दोस्तों आपका, ये कितना आ गया एक बटे पाँच घंटा, ठीक है। या कह सकते हो कितना हो गया, एक बटे पाँच गुणा साठ से Multiply कर देंगे, यानी कि आपका बारह मिनट आ गया। अब घंटे में दे रखा तो बताओगे आप एक बटे पाँच घंटा, और मिनट में दे रखा तो बताएंगे आप बारह मिनट, यही आपका आंसर है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि दो संपूरक कोणों का जो अनुपात दे रखा है वो दे रखा है आपका दो अनुपात तीन, तो छोटे कोण का आपको मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों संपूरक कोण क्या होता है आपको ये पता होना जरूरी है। तो दोस्तों संपूरक कोणों का जो मान होता है, कोणों का मान वो आपका एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर होता है, ये आपको पता ही होगा। तो यानी दोस्तों अनुपात दो अनुपात तीन है तो कितना हो जाएगा आपका एक, दो एक्स मान लेते हैं, तीन एक्स मान लेते हैं, यानी इन दोनों का आपका योग होगा एक सौ अस्सी, ठीक है। यानी पाँच एक्स बसे बटे एक सौ अस्सी हो गया, तो एक्स कितना हो गया आपका छत्तीस हो गया, यानी कि एक सौ अस्सी बटे पाँच कितना हो गया छत्तीस। पूछा क्या आपसे छोटा कोण, कितना होगा छोटा कोण, ये टू एक्स आपका छोटा हो गया, तो टू एक्स बराबर यानी दो गुणा छत्तीस यानी कि आपका बहत्तर डिग्री, ये आपका आंसर हो गया। अगर दोस्तों पूछता आपसे बड़ा कोण तो कितना हो जाता है थ्री एक्स यानी कि तीन गुणा छत्तीस यानी कि आपको हो जाता है एक सौ आठ डिग्री। ठीक है, इस तरह से आपको निकालना है। अगला आपका कि एक लीटर एक नौ लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात सात है, तो मिश्रण में कितना दूध मिलाया जाए कि नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात आपका दो अनुपात पाँच हो जाए। तो देखिए दोस्तों इसको भी हम दो तरह से सॉल्व करेंगे। पहला देखते हैं आपका फर्स्ट मेथड, जो मेथड आपको अच्छा लगे आप उससे इसको सॉल्व कर सकते हो। देखिए यहाँ पे मिल्क का रेशियो हो गया, यहाँ पे आपका वाटर हो गया। ठीक है, पहले बात करते हैं पुराना अनुपात कितना है आपका दो अनुपात सात, यानी दो आपका दूध है और सात आपका पानी है। ठीक है, और नया नया क्या है आपका मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात पाँच, यानी ये दो ये आपका पाँच। अब देखिए दोस्तों आपको क्या दे रखा है, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है कि मिश्रण में कितना दूध मिलाया जाए। ठीक है, क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ में यहाँ पे बाद में बोल रहा है आपका दूध मिलाने के लिए, तो इसलिए जो पानी है वो आपका कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो पानी का रेशियो इसको हम बराबर कर देंगे, यहाँ पर सात है पाँच है, तो बराबर करने क्या करेंगे, यहाँ पर Multiply करेंगे पाँच की, तो पैंतीस हो गया, यहाँ पर करेंगे पाँच की सात की, तो कितना हो गया ये पैंतीस हो गया, बराबर हो गया। ठीक है, देखिए दोस्तों ये बराबर किया है तो यहाँ पर Multiply करेंगे तो यहाँ भी इसकी Multiply करनी होगी, कितना हो जाएगा आपका पाँच दूनी दस अनुपात आपका पैंतीस, ये आपका चौदह अनुपात पैंतीस, ये आपका हो गया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर पानी का जो मान है ये आपका बराबर हो गया, यानी कि इससे हमको कोई मतलब नहीं है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे अंतर देखिए आपका पुराने और नए में कितना अंतर है आपका चार का। ठीक है, इस चीज़ को हमको ध्यान रखना है, यहाँ पे अंतर आपका चार का है। ठीक है, और यही आपका मान पूछा है आपसे। आप देखिए टोटल मिश्रण देखते हैं कितना है, कि मिश्रण कितना है आपका पुराना। आप देखिए दोस्तों पुराना हमको ये नहीं लेना है, हमको ये लेना पुराना। दस और पैंतीस कितना हो गया आपका, दस प्लस पैंतीस यानी कि आपका पैंतालीस लीटर, ये आपका मिश्रण है पुराना। ठीक है, और नया कितना है आपका चौदह पैंतीस उनचास। आप देखिए दोस्तों ये पैंतालीस लीटर है, लेकिन दोस्तों इसकी वैल्यू क्या दे रखी है आपकी कि जो मिश्रण है आपका नौ लीटर का है, यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है। तो दोस्तों ये वैल्यू आपके पैंतालीस लीटर ना हो गई, ये आपकी नौ लीटर है, पैंतालीस लीटर की। ठीक है, जो पैंतालीस रेशियो आपका, ये आपका कितना है, नौ लीटर के बराबर है। और निकालना क्या है दोस्तों, ये हमको चार रेशियो निकालना है, क्या होगा मान। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपका क्रॉस Multiply कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, कितना हो जाएगा आपका नौ गुणा चार बटे आपका पैंतालीस, नौ से काटेंगे पाँच बार तो चार बटे पाँच कितना हो गया आपका जीरो पॉइंट आठ लीटर, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी दोस्तों अगर हम इसमें मिश्रण में आपका जीरो पॉइंट आठ लीटर दूध मिलाते हैं तो नए मिश्रण में दूध और पानी का जो अनुपात था वो आपका दो अनुपात पाँच हो जाता। ठीक है, इसका मतलब आपका ये हुआ। ये दोस्तों आपका हो गया फर्स्ट मेथड। ठीक है, अब देखते हैं इसका दूसरा तरीका सॉल्व करने का। देखिए यहाँ पे रखा है मिश्रण आपका नौ लीटर का है, कितना आपका मिश्रण? नौ लीटर का, ठीक है। और क्या दे रखा है आपका दूध उसमें दो दो है, पानी आपका सात है, तो यानी कि दो आपका दूध हो गया और आपका पानी हो गया सात, ये आपका पानी की मात्रा है, ये आपका दूध की मात्रा है, ठीक है, ये आपका इतना हो गया है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि मिश्रण में कितना दूध मिलाया जाए, कितना ही मिश्रण दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात पाँच हो जाए। तो दोस्तों मान लेते हैं कि माना जो मिश्रण में आपका एक्स लीटर दूध मिला दिया जाए, एक्स लीटर, तो कितना हो जाएगा आपका दो प्लस एक्स बटे कितना पानी सात बराबर। अब देखिए यहाँ पे ऊपर ये दूध की मात्रा है, नीचे आपका पानी है, तो दोस्तों यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान देनी है, यहाँ पे ऊपर हमको दूध लेना है, कितना आपका दो भाग है दूध का, पानी कितना आपका पाँच है, तो दो बटे पाँच हो गया। अब इसको सॉल्व कर लो, आपका एक्स मान आ जाएगा, वही आपका आंसर होगा। तो देखिए पाँच दूनी दस प्लस एक्स बराबर दस प्लस पाँच एक्स बराबर सात दूनी चौदह, ठीक है। तो पाँच में कितना हो गया, चौदह माइनस के दस यानी कि चार हो गया, तो एक्स कितना हो गया आपका चार बटे पाँच यानी कि आपका जीरो पॉइंट चार लीटर, ठीक है, यही आपका आंसर हो गया, तो जीरो पॉइंट आठ लीटर, ठीक है। आगे चलते हैं, दे रखा है कि ए और बी की आयु का जो अनुपात है, आय का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो दोनों की खर्च का अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन, तो हर एक की बचत दो सौ रुपये दे रखी है, तो ए और बी की आय निकालनी है आपको, आय यानी कि इनकम, ठीक है। यहाँ पे आपका ए हो गया, ये आपका बी का रेशियो हो गया, कितना अनुपात है आय का तीन अनुपात चार, और खर्च कितना आपका यानी कि एक्सपेंडिचर कितना अनुपात है दो अनुपात तीन का, ये दो या ये आपका तीन, ठीक है। अब देखिए दोस्तों बचत क्या होती है आपकी, यानी सेविंग, तो बचत दोस्तों आपकी आपकी होती है आय माइनस के खर्च, यानी कि दोस्तों ये डिफरेंस आपका बराबर होना चाहिए, चार माइनस तीन कितना होगा एक का अंतर है, यहाँ पर कितना अंतर है आपका एक का। अगर दोस्तों ये डिफरेंस आपका बराबर नहीं होता तो इसको हम बराबर करते हैं, ठीक है, लेकिन अभी बराबर इसलिए हमको कुछ नहीं करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या दे रखा है कि प्रत्येक की जो बचत है आपकी दो सौ रुपये है, यानी दोस्तों ये आपका रेशियो एक रेशियो ना होगी, कितना इसका मान आपका दो सौ रुपये दे रखा है, यानी कि दोस्तों एक रेशियो की वैल्यू आपकी दो सौ दे रखी है। और आपसे पूछा क्या है कि ए और बी की आय पूछा है, तो दोस्तों यानी कि आपको तीन रेशियो निकालना और चार रेशियो वैल्यू निकालनी है, तो तीन रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, तो तीन गुणा दो सौ कर देंगे तो कितनी हो जाएगी आपकी छः सौ रुपये, यानी दोस्तों जो आपकी ए की आय हो गई वो आपकी छः सौ रुपये हो गई। अब निकालना बी की आय, तो चार वैल्यू तो कितना हो गया चार गुणा दो सौ, यानी कि बी की आय आपकी आ गई आठ सौ रुपये। यही आपका आंसर है, इतना आपको करना था। अगला क्वेश्चन है कि किसी आयताकार क्षेत्र की प्रत्येक भुजा चालीस परसेंट कम कर दी जाती है, तो आयताकार खेत के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी हो जाएगी। तो दोस्तों इसको भी हम दो तरह से करेंगे आपका, एक तो आपका फॉर्मूला होता है कि क्षेत्रफल में कमी बराबर कमी या वृद्धि, ठीक है, क्या होता है, एक्स प्लस वाई प्लस के एक्स वाई अपॉन में हंड्रेड परसेंटेज, ठीक है, ये आपने पढ़ा होगा फॉर्मूला। इसमें दोस्तों क्या होता है, अगर आपका कमी हो रही है, ठीक है, तो उसमें आपका माइनस चिन्ह प्रयोग होगा, अगर वृद्धि हो रही है तो आपका प्लस का चिन्ह का यूज होगा। अब देखिए यहाँ पे तो पता होगा जो आयत का क्षेत्रफल होता है उसकी कितनी भुजा होती है, दो होती है, एक लंबाई एक चौड़ाई, और दे रखा है प्रत्येक में आपका चालीस परसेंट की कमी हो रही है, तो यानी कि एक्स का मान कितना हो जाएगा आपका माइनस के चालीस, वाई का मान भी आपका माइनस के चालीस, क्योंकि कमी हो रही है, तो यहाँ पर मान रख देंगे, तो माइनस चालीस माइनस चालीस प्लस के माइनस के चालीस गुणा माइनस के चालीस बटे आपका सौ। अब देखिए दोस्तों ये माइनस माइनस का आपका प्लस हो जाएगा, ठीक है, कितना हो गया, बीस से काटेंगे दो बार, बीस से पाँच बार, पाँच से काटेंगे आपका आठ बार, तो कितना हुआ माइनस के आपका एक सौ साठ, सॉरी माइनस के अस्सी हुआ, ठीक है, बराबर माइनस के अस्सी और प्लस के आपका सोलह, तो कितना हो गया आपका माइनस के चौंसठ परसेंट। अगर दोस्तों वैल्यू आपकी माइनस में आई तो इसका मतलब आपकी कमी हो रही है, कितनी कमी हो रही है, चौंसठ परसेंट की कमी हो रही है। प्लस में आती वैल्यू तो आपका वृद्धि होती, ठीक है, ये आपका हो गया इतना। अब दोस्तों इसका तरीका देखते हैं दूसरा सॉल्व करने का, जो कि आपका फ्रैक्शन मेथड है। यहाँ पर देखा है आपका चालीस परसेंट की कमी हो रही है, ठीक है, तो इसके फ्रैक्शन वैल्यू निकालेंगे, कितना होता है चालीस बटे सौ, यानी कि आपका दो बटे पाँच, ठीक है। तो देखिए दोस्तों पहले अगर आपकी पाँच थी तो दो की कमी हो रही है आपकी, तो कितना हो जाएगा आपका, पहले पाँच थी, ठीक है, फिर आपका तीन हो रहा है, दो कम होके, ऐसे अब दोबारा निकालेंगे तो पहले पाँच फिर आपका तीन, ठीक है, क्योंकि आयत आयत में जो आपकी भुजा होती है वो दो होती हैं, एक लंबाई एक चौड़ाई। तो इन दोस्तों इन कर देंगे आपसे Multiply, कितना हो गया पचम पच्चीस और ये आपका तीन तिया नौ। आप देखिए दोस्तों पहले कितना था आपका भुजा, पच्चीस थी, बाद में कितनी हो गई आपकी नौ हो गई, तो साफ साफ दिख रहा है आप कमी हो रही है, कितनी कमी हो रही है आपकी, कितना डिफरेंस इसमें सोलह डिफरेंस है, यानी कि हम करेंगे आपका नौ माइनस के पच्चीस बटे में आपका प्रारंभिक मान कितना पच्चीस और गुणा आपका सौ, कितना हो गया माइनस के सोलह बटे पच्चीस गुणा आपका सौ, पच्चीस काटेंगे चार बार, कितना होगा सोलह चौका चौंसठ मान, यानी कि माइनस के चौंसठ परसेंट की आपकी, यानी चौंसठ परसेंट की आपकी कमी हो रही है, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है आपका सत्रहवां कि तीस छात्रों की जो औसत आयु वो आपकी नौ वर्ष है, ठीक है, यदि उनके शिक्षक को सम्मिलित कर लिया जाए तो औसत आयु आपकी दस वर्ष हो जाती है, तो शिक्षक की आयु आपको याद करनी है। पहले हम निकालेंगे दोस्तों तीस छात्रों की औसत आयु, छात्रों की औसत आयु कितनी है आपकी नौ वर्ष है, तो कितने हो गई आपकी, ये तो औसत आयु आपको दे रखी है नौ वर्ष है, यहाँ निकालेंगे हम कुल आयु कितना हो जाएगा आपका तीस गुणा नौ, कितना हो गया नौ तीस सत्ताईस यानी दो सत्तर वर्ष, ठीक है। अब आगे बोला कि अगर उसमें शिक्षक को भी शामिल कर लिया जाए तो आपकी जो औसत आयु वो आपकी दस वर्ष हो जाती है, यानी दोस्तों तीस छात्र, ठीक है, प्लस आपका एक शिक्षक, तो टोटल कितना हो गया आपके इकतीस हो गए। तो इकतीस गुणा इनका औसत कितना हो जाता है आपका दस वर्ष, तो दस, तो कितना हो गया आपका तीन सौ दस वर्ष। यानी दोस्तों आपका इकतीस लोगों की जो आपकी कुल आयु आ गई वो आपकी तीन सौ दस आ गई। पूछा गया शिक्षक की आयु, तो क्या करेंगे तीन सौ दस में से हम दो सत्तर माइनस कर देंगे तो आपका शिक्षक की आयु निकल के आ जाएगी। कितना आ जाएगी, तीन सौ दस माइनस के दो सत्तर, यानी कि आपका आ जाएगा चालीस वर्ष। ठीक है, यानी जो आपके शिक्षक की आयु थी वो आपका चालीस वर्ष निकल के आ गई है। आगे चलते हैं कि ए जो आपका चार सौ पचास रुपये के साथ एक व्यवसाय आरंभ करता है, कुछ समय बाद वो तीन सौ रुपये के साथ बी भी व्यवसाय में शामिल हो जाता है। यदि साल के अंत में मुनाफे को दो अनुपात एक के अनुपात में विभाजित किया जाए तो बताएं कि बी व्यवसाय में कब शामिल आपका हुआ था। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक फॉर्मूला याद रखना है, वो क्या है आपका कि ए का मुनाफा बटे आपका बी का मुनाफा, ठीक है, बराबर ए द्वारा निवेश राशि, यानी जितनी राशि आपकी लगाई गई है ए के द्वारा वो निकाल, वो यहाँ पर रखना है आपको, गुणा ए का समय बटे आपको रखना है बी द्वारा निवेश राशि गुणा आपका बी का समय। ठीक है, इसमें बोला आपका बी व्यवसाय में कम शामिल हुआ था, तो मान लेते हैं जो बी व्यवसाय में शामिल हुआ था वो आपका एक्स महीने के लिए शामिल हुआ था। ठीक है, तो यह मान लेते हैं ए का मुनाफा कितना आपका, यहाँ पर रखा है कि मुनाफा दो अनुपात एक अनुपात में, तो यानी दो बटे एक हो गया आपका बराबर। ए द्वारा निवेश राशि कितनी है आपकी चार सौ पचास गुणा समय कितना ए का, ठीक है, यहाँ पे ए का समय कितना आपका, यानी एक ये देखा ये साल के अंत में, ठीक है, तो यानी कि बारह महीने हो गया आपका ए का समय बटे आपका बी द्वारा निवेश राशि कितनी है आपकी तीन सौ रुपये, तो तीन सौ गुणा आपका बी का समय कितना है आपको एक्स माना था हमने। अब देखिए क्रॉस Multiply करो आपका आंसर आ जाएगा। देखिए काटेंगे इसको डेढ़ सौ से दो बार जाएगा, ये आपका तीन बार जाएगा डेढ़ सौ से, ठीक है, दो से काटेंगे आपका छः बार, दो से काटेंगे तीन बार, तो दोस्तों यहाँ पे आपका एक्स बराबर कितना आ गया, नौ महीने हो गया। ठीक है, यानी कि जो आपका बी था नौ महीने बाद, ठीक है, व्यवसाय में शामिल हुआ, शामिल हुआ। लेकिन दोस्तों बच्चे गलती क्या करते हैं, इस नौ महीने को आपका आंसर मांगे चले आते हैं, लेकिन वो गलत है। ठीक है, क्योंकि यानी कि पूछा है कि उसमें बी जो है आपका कब शामिल हुआ, नौ महीने के बाद शामिल हुआ, कितने महीने शामिल हुआ आपका भी, तीन महीने शामिल हुआ, यानी कि बारह माइनस के नौ बराबर आपका तीन महीने के लिए, ठीक है, अगर आपसे पूछे कि बी कितने महीने के शामिल हुआ तो आप बताना है कि तीन महीने के शामिल हुआ। ठीक है, आप पूछे कब शामिल हुआ तो दोस्तों आपको लिखना है कि बी जो आपका व्यवसाय में नौ महीने के लिए शामिल हुआ। ठीक है, इसी से आपको ध्यान देना है। ये क्वेश्चन आपका पूछ क्या रहा है, इसमें क्या पूछा है कि बी व्यवसाय में कब शामिल हुआ, यानी कि बी जो व्यवसाय में शामिल हुआ था वो आपका नौ महीने बाद शामिल हुआ था। ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। अगर पूछता कि बी व्यवसाय में कितने दिन के लिए, कितने महीने के लिए शामिल हुआ था, तो दोस्तों वो आंसर आपको हो जाता तीन महीने के लिए। ठीक है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। अगला आपका तीन क्रमागत विषम संख्याओं का योग आपका तैंतीस है, तो सबसे बड़ी संख्या आपको ज्ञात करनी है। ठीक है, तो दोस्तों मैंने बताया आपको कि यहाँ निकालते हैं बीच वाली संख्या, बीच वाली संख्या कितना हो जाएगा आपका टोटल योग कितना तैंतीस है और कुल संख्या कितनी है आपकी तीन है, तो तैंतीस बटे तीन यानी ग्यारह हो गया आपका। तो दोस्तों ग्यारह जो आपकी बीच वाली संख्या निकल के आ गई। ठीक है, अब देखिए ग्यारह आपकी विषम संख्या आई ऑलरेडी, तो एक संख्या इससे छोटी होगी आपकी, एक इससे बड़ी होगी, तो बड़ी क्या होगी आपकी तेरह, छोटी क्या होगी आपकी नौ विषम संख्या। तो ये आपका आंसर हो गया। पूछा क्या सबसे बड़ी संख्या, तो दोस्तों वो हो गई आपकी तेरह, पूछता सबसे छोटी संख्या तो वो आपकी नौ हो जाती। ठीक है, इतना आपको करना था। अगला क्वेश्चन है आपका, आखिरी क्वेश्चन है कि एक कक्षा में एक समूह के लड़कों में बारह सौ पचास संतरे बांटे जाते हैं, प्रत्येक लड़के को समूह में लड़कों की संख्या के दुगने संतरे प्राप्त होते हैं, तो समूह में लड़कों की संख्या आपको ज्ञात करनी है। तो मान लेते हैं दोस्तों आपका समूह में बॉयज जो है लड़के कितने हैं आपका एक्स हैं। ठीक है, और प्रत्येक लड़के को कितने संतरे मिल रहे हैं वो मान लेते हैं, आप यहाँ दे रखा है कि प्रत्येक लड़के को दुगने संतरे प्राप्त हो रहे हैं लड़कों की संख्या के। ठीक है, तो संतरा मिले बराबर कितना हो गया टोटल प्रत्येक को, यानी कि टू एक्स। ठीक है, आपका इतना हो गया। अब देखिए एक समूह एक समूह के लड़कों में बारह सौ पचास संतरे बांटे गए हैं, तो कितना हो जाएगा आपका बारह सौ पचास दे रखा है, तो बराबर कितना हो जाएगा टू एक्स गुणा एक्स के, तो टू एक्स गुणा एक्स बराबर बारह सौ पचास, कितना हो गया आपका टू एक्स स्क्वायर बराबर बारह सौ पचास। अब दोस्तों दो से काटेंगे कितनी बार जाएगा, ये आपको जाएगा छः सौ पच्चीस बार। ठीक है, तो एक्स कितना हो जाएगा आपका अंडर रूट छः सौ पच्चीस, यानी कि आपका पच्चीस। तो दोस्तों यानी कि जो आपके समूह में लड़कों की संख्या थी दोस्तों वो आपका पच्चीस थी, और ये दोस्तों आपका आंसर हो गया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।